नमस्कार, मैं हूं सत्यपाल और आप देख रहे हैं CWB Hindi News. Shaka Samvat 1946, Vikram Samvat 2081 आज ज्येष्ठ मास के शुक्ल पक्ष की Dwitiya Tithi और दिन शनिवार है। तदनुसार अंग्रेजी तारीख 8 जून सन 2024। Dwitiya Tithi शनिवार दोपहर बाद तीन बजकर सत्तावन मिनट तक रहेगी, उसके बाद तृतीया तिथि लग जाएगी। आइए सबसे पहले एक नजर डालते हैं दिन भर की सुर्खियों पर। हरियाणा के इस जिले में बनेगा सबसे बड़ा खेल स्टेडियम, एक ही जगह पर मिलेगी बैडमिंटन कोर्ट, स्विमिंग पूल जैसी सुविधाएं। हरियाणा विधानसभा सचिवालय चंडीगढ़ में आई विभिन्न पदों पर भर्ती, बताएंगे पूरी अपडेट। हरियाणा में उपचुनाव का बजेगा बिगुल, दीपेंद्र हुड्डा की जीत से खाली हुई सीट। हिम्मत सिंह जल्द संभालेंगे हरियाणा एसएससी चेयरमैन का पद, जुलाई लास्ट में होंगे हरियाणा पुलिस के फिजिकल। रेल यात्रियों के लिए बड़ी खबर, 8 व 9 जून को रद्द रहेगी अजमेर चंडीगढ़ वंदे भारत ट्रेन। हरियाणा में 1000 किलोमीटर की फ्री यात्रा कर सकेंगे, सीएम सैनी ने हैप्पी कार्ड बांटे, बोले रोडवेज बसों में चौरासी लाख लोगों को लाभ मिलेगा। हरियाणा बीजेपी को जल्द मिलेगा नया प्रदेश अध्यक्ष, कैप्टन अभिमन्यु समेत ये बड़े नेता हैं दौड़ में शामिल। हरियाणा में हारते ही आम आदमी पार्टी ने कांग्रेस पर फोड़ा ठीकरा, अनुराग ढांडा ने सुरजेवाला अरोड़ा पर लगाया भीतरघात का आरोप, तो वहीं गुप्ता बोले ढांडा का ये निजी बयान। रोहतक एमडीयू अपडेट, नए कोर्स और फीस वृद्धि पर विद्यार्थियों ने जताया रोष, प्रवेश की अंतिम तिथि 12 तक बढ़ाई। राष्ट्रपति ने नरेंद्र मोदी को दिया नई सरकार बनाने का न्योता, 9 जून को शपथ ग्रहण, तो पीएम ने कहा 18वीं लोकसभा कुछ कर गुजरने वाली रहेगी। जींद में किसानों का फैसला, कंगना रनौत को थप्पड़ मारने वाली सीआईएसएफ कांस्टेबल कुलविंदर कौर को करेंगे सम्मानित, बोले पूरे देश ने सुनी थप्पड़ की गूंज। ब्याज दरों में लगातार आठवीं बार बदलाव नहीं, लोन महंगे नहीं होंगे तो आपकी ईएमआई भी नहीं बढ़ेगी, आरबीआई ने साढ़े छह परसेंट पर रेपो रेट बरकरार रखी। और फास्टैग एनसीएमसी में ऑटोमेटिक ऐड होगा पैसा, अभी मैनुअली रूप से बार बार रीलोड करना पड़ता है, यूपीआई लाइट के जरिए शुरू होगी ये सुविधा। और अब खबरें विस्तार से। पश्चिमी विक्षोभ के असर से प्रदेश के कई जिलों में तेज हवाओं के साथ बारिश हुई है। बारिश के कारण दिन के तापमान में गिरावट भी दर्ज की गई और लोगों को झुलसाने वाली लू से कुछ राहत मिली है। मौसम विशेषज्ञों की माने तो आने वाले दिनों में हरियाणा, एनसीआर व दिल्ली में फिर से तापमान में बढ़ोतरी देखने को मिल सकेगी। इसे लेकर भारतीय मौसम विभाग ने ऑरेंज अलर्ट जारी कर दिया है। वर्तमान में एक पश्चिमी विक्षोभ सक्रिय होने से हरियाणा, एनसीआर व दिल्ली में मौसम में बदलाव देखने को मिल रहा है। फिलहाल पूर्वी पाकिस्तान, उत्तरी राजस्थान व दक्षिणी पंजाब पर एक कम दबाव का क्षेत्र बना हुआ है, जिसके असर के कारण बादलों का निर्माण हो रहा है। इस विक्षोभ का असर आज यानी 8 जून तक रहेगा। हरियाणा विधानसभा सचिवालय की तरफ से विभिन्न पदों पर भर्ती के लिए आवेदन मांगे गए हैं। इच्छुक उम्मीदवार इन पदों के लिए आवेदन कर सकते हैं। जो भी उम्मीदवार इन पदों के लिए इच्छुक हैं वे भारतीय डाक के माध्यम से अपने आवेदन भेजें। न्यूनतम आयु 18 वर्ष और अधिकतम आयु 42 वर्ष तय की गई है। शैक्षणिक योग्यता जानने के लिए आधिकारिक अधिसूचना देख सकते हैं। आवेदन करने की आखिरी तारीख 30 जून 2024 है। उम्मीदवारों से विनम्र निवेदन है कि भर्ती के लिए आवेदन करने से पहले आधिकारिक विज्ञापन अवश्य देख लें।
हरियाणा में खिलाड़ियों के लिए एक अच्छी खबर सामने आई है। यदि सब कुछ योजना के मुताबिक रहा तो फरीदाबाद शहर में हरियाणा का सबसे बड़ा स्पोर्ट्स स्टेडियम बनकर तैयार होगा। फरीदाबाद मेट्रो डेवलपमेंट अथॉरिटी ने डिटेल प्रोजेक्ट रिपोर्ट तैयार कर ली है और अथॉरिटी की बोर्ड मीटिंग में सीएम Nayab Saini की हरी झंडी मिलने के बाद स्टेडियम तैयार करने की दिशा में काम शुरू किया जाएगा। एक अधिकारी के मुताबिक डीपीआर एचएआई में मौजूद राजा नाहर सिंह क्रिकेट स्टेडियम तो रहेगा ही, साथ ही आसपास खाली पड़ी आठ एकड़ जमीन पर हर खेल से संबंधित कोर्ट भी बनेगा ताकि एक ही जगह पर अलग अलग खेलों के खिलाड़ी खेल सकें। इसके अलावा स्टेडियम के चारों ओर साइकिल ट्रैक बनाने की भी योजना है। लोकसभा चुनाव के नतीजे घोषित होने के बाद हरियाणा में कांग्रेस ही नहीं बीजेपी की अंतर्कलह भी सामने आई है। गुरुग्राम लोकसभा सीट से लगातार तीसरी बार सांसद बने राव इंद्रजीत सिंह ने प्रदेश सरकार और संगठन पर गंभीर आरोप जड़े हैं। वे अपने निवास स्थान पर पार्टी कार्यकर्ताओं को संबोधित कर रहे थे। राव इंद्रजीत सिंह ने कहा कि हरियाणा में हमारी पार्टी की सरकार है, लेकिन इसके बावजूद भी चुनाव के दौरान दस दस घंटे बिजली गायब रहती थी। सूबे में सरप्लस बिजली होने के बावजूद भी इतने लंबे समय तक कट लगाए जा रहे थे। इसके चलते मूलभूत सुविधाओं से जुड़े कार्यों में बाधाएं उत्पन्न की गई हैं। राव इंद्रजीत सिंह ने कहा कि हम सब लगातार तीसरी बार नरेंद्र मोदी को प्रधानमंत्री बनाना चाहते थे और हम इसमें कामयाब भी रहे हैं। अब हरियाणा में अगला मुख्यमंत्री कौन होगा, इस पर विचार किया जाएगा। हरियाणा की रोहतक लोकसभा सीट पर कांग्रेस ने भले ही जीत दर्ज कर ली है, लेकिन इस जीत के बावजूद पार्टी को राज्यसभा की एक सीट से हाथ धोना पड़ा है। बता दें कि रोहतक लोकसभा सीट से चुनाव लड़ने वाले कांग्रेस प्रत्याशी दीपेंद्र हुड्डा पहले राज्यसभा सांसद थे और अब जीत के बाद लोकसभा सांसद हो गए हैं। इसके साथ ही हरियाणा के हिस्से की एक राज्यसभा सीट खाली हो गई है। बता दें कि मार्च दो हज़ार बीस में छह साल के लिए राज्यसभा सदस्य निर्वाचित हुए दीपेंद्र हुड्डा का अभी दो साल का कार्यकाल बाकी था। पंजाब एंड हरियाणा हाईकोर्ट के एडवोकेट और चुनाव कानूनों के जानकार हेमंत कुमार ने बताया कि दीपेंद्र हुड्डा के लोकसभा सदस्य बनते हुए उनकी राज्यसभा सदस्य तत्काल समाप्त हो गई है। दीपेंद्र हुड्डा सहित जिन सीटों पर राज्यसभा सदस्यता का शेष कार्यकाल एक साल से ज्यादा है, उन सभी राज्यसभा सीटों पर उपचुनाव का बिगुल बजेगा। हरियाणा कर्मचारी चयन आयोग यानी एचएसएससी के अध्यक्ष भोपाल सिंह खदरी ने 15 मार्च 2024 को अपना इस्तीफा दे दिया था। इसके बाद हरियाणा एसएससी के नए अध्यक्ष की नियुक्ति की जानी थी, पर हरियाणा में लोकसभा चुनाव की आदर्श आचार संहिता के चलते नए अध्यक्ष की नियुक्ति नहीं हो पाई। ऐसे में अनुराग रस्तोगी को हरियाणा कर्मचारी चयन आयोग का अतिरिक्त कार्यभार सौंपा गया था। फिलहाल सरकार ने बीते दिनों हिम्मत सिंह को हरियाणा कर्मचारी चयन आयोग का नया अध्यक्ष नियुक्त किया है। लोकसभा चुनाव के नतीजे आ चुके हैं और ऐसे में जल्द ही हिम्मत सिंह अपना पदभार संभालने वाले भी हैं। पंजाब एंड हरियाणा हाईकोर्ट की तरफ से सरकारी भर्तियों में दिए जाने वाले पांच नंबरों को भी संविधान के विरुद्ध बताया गया है और इन्हें हटा दिया गया है। ऐसे में आयोग की तरफ से जो भी सीईटी मेंस के एग्जाम लिए गए थे अब वे दोबारा से होंगे। आने वाले कुछ समय में विधानसभा चुनाव भी होने वाले हैं। ऐसे में सरकार चाहती है कि वे कुछ भर्ती पूरी कर पाए, क्योंकि सितंबर में फिर से आदर्श आचार संहिता लग जाएगी। हरियाणा एसएससी की तरफ से ग्रुप सी व हरियाणा पुलिस भर्ती की जानी है। ग्रुप डी के भी कुछ पद खाली है जिन पर नियुक्ति होनी है। अध्यक्ष के पद संभालने के बाद हरियाणा पुलिस के फिजिकल जुलाई के दूसरे हफ्ते या फिर तीसरे हफ्ते में हो सकते हैं।
उत्तरी हरियाणा बिजली वितरण निगम यानी यूएचबीवीएन और दक्षिण हरियाणा बिजली वितरण निगम यानी डीएचबीवीएन में 2019 में लोअर डिवीजन क्लर्क यानी एलडीसी के रूप में चुने गए मगर संशोधित मेरिट में बाहर होने वाले उम्मीदवारों को पंजाब एंड हरियाणा हाईकोर्ट ने बड़ी राहत प्रदान की है। पंजाब एवं हरियाणा हाईकोर्ट ने राहत देते हुए हरियाणा सरकार से ऐसे सभी उम्मीदवारों को समायोजित करने के लिए कहा है। बता दें कि बिजली निगम की तरफ से नौ सौ चौसठ एलडीसी की भर्ती के लिए साल दो हजार सोलह में विज्ञापन जारी किया गया था। हालांकि हाईकोर्ट ने साफ किया है कि इन याचिकाओं में याचिकाकर्ताओं को केवल उन पदों पर नियुक्ति या फिर समायोजन करने के लिए विचार होगा जो कुल विज्ञापित पदों में से खाली हैं और संशोधित मेरिट सूची में उनकी योग्यता के मुताबिक है। लोकसभा चुनाव का परिणाम घोषित हो चुका है। हरियाणा में पिछली बार सभी 10 लोकसभा सीटों पर जीत दर्ज करने वाली भारतीय जनता पार्टी का प्रदर्शन इस बार सिमटकर आधा रह गया है, यानी पार्टी को केवल 5 सीटों पर ही संतोष करना पड़ा। चुनाव में खराब प्रदर्शन के बाद सीएम Nayab Saini का पार्टी नेताओं के साथ मंथन जारी है। हरियाणा में प्रदेश अध्यक्ष के तौर पर भी काम कर रहे मुख्यमंत्री Nayab Saini दिल्ली दौरे पर हैं, जहां वो पार्टी के वरिष्ठ नेताओं के साथ हार पर फिर से मंथन करेंगे। साथ ही कुछ महीनों बाद सूबे में विधानसभा चुनाव का बिगुल भी बजने वाला है। ऐसे में हरियाणा में जल्द ही पार्टी का मेकओवर हो सकता है। हरियाणा में बीजेपी को जहां नया प्रदेश अध्यक्ष मिल सकता है, तो वहीं संगठन के स्तर पर भी फेरबदल दिखाई देने की पूरी संभावना बन रही है। विधानसभा चुनाव में जातीय समीकरण को साधते हुए केंद्रीय नेतृत्व हरियाणा में नए प्रदेश अध्यक्ष की नियुक्ति कर सकता है। साथ ही डैमेज कंट्रोल के लिए किसी जाट नेता को प्रदेश अध्यक्ष पद पर बैठाया जाता है तो कोई हैरानी नहीं होगी। इस वक्त बीजेपी प्रदेश अध्यक्ष पद की दौड़ में जो बड़े जाट नेता शामिल हैं उनमें कैप्टन अभिमन्यु, ओम प्रकाश धनखड़ और सुभाष बराला के नाम सबसे आगे चल रहे हैं। वहीं पंजाबी वोट बैंक को साधने की रणनीति पर भी काम किया जाता है तो संजय भाटिया और मनीष ग्रोवर के नाम सामने आ सकते हैं। हरियाणा में कांग्रेस के साथ गठबंधन पर लड़ी आम आदमी पार्टी यानी आपने हार का ठीकरा कांग्रेस के सिर मढ़ दिया है। आपको बता दें कि हरियाणा में आम आदमी और कांग्रेस के बीच गठबंधन था और कुरुक्षेत्र सीट पर गठबंधन उम्मीदवार को उतारा गया था। गठबंधन के प्रत्याशी सुशील गुप्ता इस चुनाव में भाजपा के नवीन जिंदल से हार गए थे। हार के दो दिन बाद ही आम आदमी पार्टी ने हार का ठीकरा कांग्रेस के सिर मढ़ दिया है। कैथल में प्रेस कॉन्फ्रेंस करके आम आदमी पार्टी के वरिष्ठ प्रदेश उपाध्यक्ष अनुराग ढांडा ने कुरुक्षेत्र लोकसभा में हार का कांग्रेस नेताओं पर भीतरघात के आरोप लगाए हैं। वहीं कुरुक्षेत्र के गठबंधन के प्रत्याशी रहे सुशील गुप्ता ने आम आदमी नेता अनुराग ढांडा के बयान को निजी बयान बताया है। हरियाणा में लोग रोडवेज के बसों में साल में 1000 किलोमीटर फ्री यात्रा कर सकेंगे। इसके लिए सरकार ने हरियाणा अंत्योदय परिवार परिवहन योजना यानी हैप्पी स्कीम बनाई है। शुक्रवार को करनाल में सीएम Nayab Saini ने हैप्पी स्कीम के लाभार्थियों को कार्ड बांटे। इसके अलावा जिन लोगों को कार्ड पहले मिल चुके हैं उनसे बात करके उनका एक्सपीरियंस भी जाना। इस दौरान सीएम Nayab Saini ने कहा कि राज्य के सभी छत्तीस डिपो और सब डिपो में स्कीम शुरू हो चुकी है, जहाँ से लोग इसके लिए कार्ड बनवा सकते हैं। इस स्कीम में राज्य के तेईस लाख परिवारों के चौरासी लाख लोगों को फायदा मिलेगा। उन्होंने कहा कि यह स्कीम एक लाख अस्सी हजार रुपए से कम की सालाना आमदनी वाले लोगों के लिए बनाई गई है।
हरियाणा में सरकार बचाने के लिए भारतीय जनता पार्टी यानी बीजेपी ने सियासी खेल शुरू कर दिया है। जल्द ही दो विधायक अपनी विधानसभा सदस्यता से इस्तीफा देंगे। इसके बदले में भाजपा उन्हें सितंबर या अक्टूबर में होने वाले विधानसभा चुनाव में टिकट देगी। इसको लेकर चंडीगढ़ में सीएम सैनी की विधायकों को दी गई डिनर पार्टी में रणनीति बन चुकी है। साथ ही केंद्र में एनडीए की सरकार बनते ही इस सियासी खेल को अमली जामा पहनाना शुरू हो जाएगा। सरकार बचाने की इस मुहिम में भाजपा के पास विपक्ष से एक विधायक ज्यादा हो जाएगा। हरियाणा विधानसभा में लोकसभा चुनाव के रिजल्ट आने के बाद नंबर गेम बदल चुका है। नब्बे सदस्यों की विधानसभा में सतासी मेंबर ही बचे हैं। जननायक जनता पार्टी यानी जेजेपी से बागी हो चुके दो विधायक अपनी विधानसभा सदस्यता से इस्तीफा देंगे। इनमें जेजेपी के एमएलए जोगीराम सिहाग बरवाला से और रामनिवास सुरजाखेड़ा नरवाना का नाम शामिल है। हाल ही में इन दोनों विधायकों ने चंडीगढ़ में सीएम Nayab Saini और पूर्व मुख्यमंत्री मनोहर लाल खट्टर से मीटिंग भी की थी। रोहतक के महर्षि दयानंद विश्वविद्यालय के स्वामी विवेकानंद पुस्तकालय के सामने विभिन्न छात्र संगठनों ने विश्वविद्यालय प्रशासन के खिलाफ रोष प्रकट किया है। यहाँ विद्यार्थियों ने नए कोर्स व नई बड़ी फीस को लेकर नाराजगी जताई है। इसमें स्टूडेंट फेडरेशन ऑफ इंडिया, शहीद भगत सिंह छात्र संगठन, एनएसओ, दिशा छात्र संगठन, छात्र एकता मंच शामिल रहे। विद्यार्थियों ने कहा कि महर्षि दयानंद विश्वविद्यालय में नए कोर्स व नई फीस के विरोध में आंदोलन तेज हो रहा है। छात्र संगठनों ने कहा कि प्रशासन लगातार फीस में वृद्धि कर रहा है, इससे लगातार विश्वविद्यालय निजीकरण की ओर आगे बढ़ रहे हैं। फीस महंगी होने के कारण गरीब तबके से आने वाले बच्चे शिक्षा से दूर हो जाएंगे। प्रशासन ने फीस में पांच गुना वृद्धि की है। इसके बावजूद प्रशासन बयान जारी करता है कि हमने किसी भी प्रकार की कोई फीस वृद्धि नहीं की है। नए सत्र में नया कोर्स और नई फीस लागू होने जा रही है। नए कोर्स की चालीस हजार रुपये वार्षिक फीस करना समझ से परे है, जबकि पहले यह फीस महज आठ हजार रुपये हुआ करती थी। साथ ही आपको यहाँ पर बता दें कि महर्षि दयानंद विश्वविद्यालय ने शैक्षणिक सत्र दो हजार चौबीस पच्चीस के लिए विभिन्न चार वर्षीय व पंच वर्षीय स्नातक स्तरीय पाठ्यक्रमों में प्रवेश के लिए ऑनलाइन आवेदन की अंतिम तिथि बारह जून तक बढ़ा दी है। हरियाणा की राजनीति में हमेशा से अहम दखल रखने वाले अहिरवाल बेल्ट में आज भी बीजेपी का ही दबदबा कायम है। तीन लोकसभा और ग्यारह विधानसभा सीटों से घिरी इस बेल्ट में दस सीटों पर बीजेपी को बढ़त मिली है और इसी के जरिए बीजेपी दो लोकसभा सीटें जीतने में कामयाबी रही है। खास बात यह है कि भिवानी महेंद्रगढ़ सीट पर अहिर कैंडिडेट राव दान सिंह को उतारकर भी कांग्रेस महेंद्रगढ़ जिले की चारों विधानसभा सीटों पर बढ़त नहीं बना पाई। हैरानी की बात तो यह है कि महेंद्रगढ़ विधानसभा से राव दान सिंह खुद एमएलए होने के बावजूद चार हजार आठ सौ चालीस वोट से चौधरी धर्मवीर सिंह से पिछड़ गए। दूसरी तरफ इस बार के लोकसभा चुनाव में रेवाड़ी जिले की तीनों विधानसभा सीटों पर वोटर्स का मूड जरूर कुछ बदला दिखा, लेकिन यहां भी दो विधानसभा क्षेत्रों रेवाड़ी और बावल में बीजेपी को ही लीड मिली है। वहीं रेवाड़ी जिले की कोसली विधानसभा सीट पर बीजेपी मात्र दो वोटों से पिछड़ गई है। दरअसल अहिरवाल यानी कि तीन जिले गुरुग्राम, रेवाड़ी और महेंद्रगढ़ में कुल मिलाकर ग्यारह सीटें हैं। साल दो हजार उन्नीस के लोकसभा चुनाव में बीजेपी को इन सभी सीटों पर बढ़त मिली थी। वहीं छह महीने बाद हुए विधानसभा चुनाव में आठ विधानसभा सीटों पर जीत मिली थी। रेवाड़ी और महेंद्रगढ़ सीट कांग्रेस के खाते में चली गई, तो वहीं बादशाहपुर से निर्दलीय विधायक राकेश दौलताबाद जीतने में कामयाब रहे थे। राजनीतिक विशेषज्ञों की माने तो अहिरवाल ऐसा इलाका है जिसकी बदौलत ही दोनों बार बीजेपी प्रदेश सरकार में सत्तासीन हुई है।
भारतीय रिजर्व बैंक यानी आरबीआई ने लगातार आठवीं बार ब्याज दरों में बदलाव नहीं किया है। आरबीआई ने ब्याज दरों को साढ़े छह परसेंट पर जस का तस रखा है, यानी कि लोन महंगे नहीं होंगे और आपकी ईएमआई भी नहीं बढ़ेगी। आरबीआई ने आखिरी बार फरवरी 2023 में ये दरें शून्य दशमलव दो पाँच प्रतिशत बढ़ाकर छह दशमलव पाँच प्रतिशत कर दी थी। यूपीआई लाइट को ज्यादा से ज्यादा लोग अपनाएं, ऐसा आरबीआई ने कहा है। इसके अलावा यूपीआई लाइट वॉलेट को ई मैंडेट फ्रेमवर्क के तहत लाया गया है, यानी कि इसमें जब भी पैसा तय सीमा से कम होने लगेगा तो अपने आप लोड हो जाएगा। अभी हर बार आपको पैसा मैनुअल तरीके से रिलोड करना पड़ता है। साथ ही डिजिटल पेमेंट में फ्रॉड से जुड़े मामलों को रोकने के लिए RBI digital payment intelligence platform बनाने जा रही है। भारतीय रिजर्व बैंक के जीडीपी अनुमान बढ़ाने के बाद हफ्ते के आखिरी कारोबारी दिन यानी 7 जून को सेंसेक्स छिहत्तर हजार सात सौ पिचानवे के अपने ऑल टाइम हाई पर पहुंच गया। हालांकि बाद में थोड़ा नीचे आया और सेंसेक्स 1618 अंक की बढ़त के साथ छिहत्तर हजार छह सौ तिरानवे के स्तर पर क्लोज हुआ। वहीं निफ्टी में भी कारोबार के दौरान करीब 500 अंकों की बढ़त देखने को मिली और ये तेईस हजार तीन सौ बीस के स्तर पर पहुंचा। निफ्टी चार सौ अड़सठ अंक की बढ़त के साथ तेईस हजार दो सौ नब्बे के स्तर पर क्लोज हुआ। ये निफ्टी का अपना ऑल टाइम हाई क्लोजिंग भी है। सेंसेक्स के सभी तीस शेयरों में तेजी दिखाई दी, तो वहीं दिल्ली के सराफा बाजार में शुक्रवार को चांदी छब्बीस रुपए की उछाल के साथ पिचानवे हजार नौ सौ रुपए प्रति किलोग्राम के स्तर पर पहुंच गई, जबकि सोने में एक सौ पचास रुपए प्रति दस ग्राम की मजबूती देखने को मिली और सोने की कीमत तिहत्तर हजार छह सौ पचास रुपए प्रति दस ग्राम के स्तर पर पहुंच गई। आज खबरों में इतना ही। देखते रहिए आपका अपना हरियाणा का सबसे बेहतरीन news channel CWB Hindi news. नमस्कार। इसी आशा के साथ आपका दिन शुभ रहे।